प्यारे बच्चों, गुड मॉर्निंग। हम Class-6th sub-Geography का हम चैप्टर पढ़ रहे हैं मैप्स। तो आज हम इसके कुछ क्वेश्चन answers करते हैं। तो क्वेश्चन वन है, what are the three components of a map. Map के तीन कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं? तो जैसे बच्चों हमने पढ़ा था चैप्टर में कि the three components of the map are distance, direction and symbol. Distance, direction and symbol. Question number two है, what are the four cardinal direction. चार जो कार्डिनल डायरेक्शंस हैं वो कौन कौन सी है? तो दोबारा हमने जब पढ़ा था कि फोर कार्डिनल डायरेक्शंस कौन कौन से होते हैं बच्चों, north, south, east and west. तो क्या आंसर आएगा? The four cardinal directions are north, south, east and west. Question number three है, what do you mean by the term the scale of the map. जो इसमें इस्तेमाल किया गया है वर्ड, वर्ड एक स्केल ऑफ द मैप, उससे क्या आप उससे क्या समझते हैं या उसका क्या मतलब है? The scale of the map is the ratio between the actual distance on the ground and the distance shown on the map. बोलते हैं कि जो, जो स्केल ऑफ द मैप है वो एक रेशियो है। रेशियो किस किस के दरमियान है बच्चों? ये जो एक एक्चुअल डिस्टेंस होती है किसी चीज़ की और उसी डिस्टेंस को हम मैप पे क्या दिखाते हैं, उन दोनों का जो रेशियो होता है उसको क्या बोलते हैं बच्चों? The scale of the map. जैसे हमने पढ़ा था चैप्टर में कि एक्चुअली डिस्टेंस ग्राउंड पे दस किलोमीटर होती है तो हम स्केल पे कितना दिखाते हैं बच्चों? टू सेंटीमीटर, यानी कि one centimetre equal to five kilometre. तो वो उसका क्या है, वन इज टू फाइव क्या है बच्चों, रेशियो। क्वेश्चन नंबर फोर है, how are maps more useful than a globe. जो मैप्स है वो ग्लोब से किस तरीके से ज़्यादा मददगार है? बोलते a globe can be useful when we want to study the earth as a whole. बच्चों जैसे हमने चैप्टर में पढ़ा था कि एक ग्लोब का इस्तेमाल तभी होता है जब हमको पूरी अर्थ के बारे में पढ़ना होता है, जब पूरी ज़मीन के बारे में हमें पता पढ़ना होता है तब ग्लोब का इस्तेमाल किया जाता है। But when we want to study only a part of the earth, लेकिन जब हमें ज़मीन के किसी एक हिस्से के बारे में पता करना है या किसी एक हिस्से के बारे में जानकारी हासिल करनी है, जैसे कि अबाउट आवर कंट्री, हमारे जैसे हमारे मुल्क के बारे में, स्टेट्स, हमारे स्टेट्स के बारे में, डिस्ट्रिक्ट्स के बारे में, टाउन्स के बारे में एंड विलेज, कस्बों के बारे में, गाँव के बारे में, जो डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं उसके बारे में, स्टेट्स के बारे में पढ़ना होता है, तो it is a little help. तो ग्लोब, जो ग्लोब होता है कि उसकी वो कम इस्तेमाल होता है। In such a case we use maps. उस, उस उन केसेस में हम किन का इस्तेमाल करते हैं? मैप्स का। इसीलिए मैप्स क्या है, more helpful than a globe. तो थैंक यू बच्चों, आज क्लास में इतना ही पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्लास में इसके आगे के चैप्टर पढ़ेंगे। Thank you.